बीजेपी की विजय संकल्प यात्रा पहुंची मंगलौर, कार्यकर्ताओं ने किया स्वागत। केंद्रीय मंत्री सहित बीजेपी के वरिष्ठ नेता रहे मौजूद। Uttarakhand में आम आदमी पार्टी ने फाइनल किए दावेदारों के नाम। चंद्रशेखर पांडे लालकुआं से बने उम्मीदवार, उनकी सक्रियता को देखते हुए लिया गया फैसला। ज्वालापुर से देवेंद्र प्रधान ने चलाया जनसंपर्क अभियान। कुतुब नगर से हुई शुरुआत, गांव-गांव में किया गया जनसंपर्क। नमस्कार, News World India में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Kavendra Chauhan. चलिए शुरुआत करेंगे Uttarakhand के इस खास बुलेटिन की। बीजेपी की विजय संकल्प यात्रा आज मंगलौर पहुंची, जहां पर जगह जगह बीजेपी कार्यकर्ताओं ने यात्रा का स्वागत किया। विजय संकल्प यात्रा मंगलौर से चलकर गुरुकुल नारसन पहुंची। जनसंपर्क यात्रा में केंद्रीय मंत्री सहित बीजेपी के वरिष्ठ नेता भी मौजूद रहे। यात्रा में मौजूद बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने केंद्र सरकार की योजनाओं के बारे में बताया। इसी के साथ ही विपक्ष पर जमकर हमला भी बोला। साथ ही यात्रा में मौजूद Uttarakhand प्रभारी दुष्यंत गौतम ने धामी सरकार की विकास की योजनाओं से लोगों को अवगत कराया।
ये विजय संकल्प यात्रा भारतीय जनता पार्टी ने 18 तारीख से हरिद्वार में और 19 तारीख से बागेश्वर से प्रारंभ की है। हम 70 विधानसभाओं में विजय संकल्प की कामना लेकर और जनता के आशीर्वाद के लिए निकले हैं। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में Uttarakhand राज्य में एक 5 साल तक लगातार विकास की दृष्टि लेकर सरकार ने काम किया है। आज भारत सरकार के सहयोग से 1 लाख केवल डबल इंजन के कारण चल रहे हैं।
आज विधानसभा ज्वालापुर से बीजेपी उम्मीदवार देवेंद्र प्रधान ने जनसंपर्क अभियान चलाया, जिसकी शुरुआत कुतुबपुर से हुई। इसी के तहत कार्यक्रम भी किया गया, जिसमें सैकड़ों गाड़ियों के साथ गांव-गांव में जनसंपर्क किया गया और केंद्र सरकार और राज्य सरकार के कार्य को जनता के सामने रखा गया।
Uttarakhand में आम आदमी पार्टी ने दूसरी लिस्ट जारी करते हुए कई दावेदारों के नाम फाइनल कर दिए हैं। इसी कड़ी में लालकुआं विधानसभा क्षेत्र में पार्टी आलाकमान ने चंद्रशेखर पांडे को उम्मीदवार बनाया है। बता दें कि चंद्रशेखर पांडे लगातार विधानसभा क्षेत्र में दौरे पर थे। इसके अलावा उन्होंने प्रदेश प्रभारी दिनेश मोहनिया को लालकुआं बुलाकर एक बड़ी जनसभा की थी, जिसके बाद उन्होंने हाल ही में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को लालकुआं के प्राथमिक विद्यालयों की दुर्दशा से अवगत कराया था। उनकी सक्रियता को ध्यान में रखते हुए पार्टी आलाकमान ने उन्हें लालकुआं विधानसभा से उम्मीदवार बनाया है।
हमारे माननीय संयोजक महोदय के द्वारा 4 गारंटी अभी तक जारी की गई है। उन्हीं मुद्दों पर, उसी विजन पर, उसको हम जनता पर ले जा रहे हैं। उसके हिसाब से जनता का हमारे को अपार समर्थन मिल रहा है और आगे की उनको हम सार्थक बनाने के लिए प्रयास कर रहे हैं और उन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच में जाकर सबको समझा भी रहे हैं और वो मुद्दे हमारे उसी दिन से, उसी महीने से शुरू हो जाएंगे।
पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार और उनकी पत्नी अलकनंदा अशोक हरिद्वार पुलिस लाइन रोशनाबाद पहुंचे, जहां पुलिस लाइन हरिद्वार पहुंचकर डीजीपी अशोक कुमार ने पुलिस लाइन में कई जगहों का निरीक्षण किया। वहीं इस दौरान पुलिस लाइन रोशनाबाद स्कूल के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के मेधावी छात्र छात्राओं को Uttarakhand पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार की पत्नी अलकनंदा अशोक ने स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित भी किया है। तो हरिद्वार की तस्वीरें जहां पर डीजीपी अशोक कुमार पहुंचे, उन्होंने वहां पर पहुंचकर निरीक्षण भी किया है, साथ ही साथ सम्मानित भी किया गया है। तो पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार और उनकी पत्नी अलकनंदा दोनों लोग हरिद्वार पुलिस लाइन रोशनाबाद पहुंचे थे, जहां पुलिस लाइन हरिद्वार पहुंचकर डीजीपी अशोक कुमार ने पुलिस लाइन में कई जगहों का निरीक्षण किया। इसके साथ ही साथ रोशनाबाद स्कूल के हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के मेधावी छात्र छात्राओं को Uttarakhand के जो पुलिस महानिदेशक हैं डीजीपी अशोक कुमार की पत्नी अलकनंदा अशोक ने स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित भी किया है।
देखिए, आज का मेरा मेन शेड्यूल जो है वो, हाँ, मेन शेड्यूल है लक्सर में जनता के साथ पुलिस जनता के बीच जनसंवाद गोष्ठी, ठीक है।
आईडी नीचे करो यार थोड़ी।
उसी में मैं बीच में पुलिस लाइन का भ्रमण करने आया हूँ, क्योंकि यहाँ भवन संबंधित कुछ इश्यूज थे, उनको सेटल करने के लिए मैंने आधे घंटे का पुलिस लाइन का भ्रमण रखा है, पुलिस लाइन मॉडर्न स्कूल का भ्रमण रखा है। तो ये मेरा मेन आज का काम है।
सर, चूंकि चुनाव आ रहे हैं तो खास व्यवस्था रहेगी किस तरह की?
तो चुनाव को लेके क्या?
चुनाव को लेके हमारी पूरी तैयारियाँ हैं, आपको पता ही है तो माननीय चुनाव आयोग भी आ रहा है पूरा देहरादून में।
कुछ दिन पहले गदरपुर थाना क्षेत्र में सरनजीत कौर के गोद से खुलेआम उनकी 2.5 साल की बच्ची को छीन कर ले जाने की घटना के बाद क्षेत्र में हड़कंप मच गया था। जिसके बाद वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के निर्देश में गठित की गई पुलिस की 2 टीम ने अपनी कार्रवाई शुरू करते हुए जहां घटना हुई थी वहां लगे सीसीटीवी फुटेज और आसपास के लोगों से पूछताछ की है। जिसके बाद पुलिस ने शिकायतकर्ता सरनजीत कौर से सख्ती से पूछताछ की तो पता चला कि सरनजीत कौर ने डर के कारण पुलिस को गलत सूचना दी थी। साथ ही उन्होंने ही अपनी बच्ची को उनके पिता के हवाले किया था, जिसके चलते पुलिस ने 2.5 साल की बच्ची को उनके ही पिता के घर से बरामद करने के बाद पूरे मामले का खुलासा करते हुए कहा कि पुलिस को गलत सूचना देने वाली महिला के खिलाफ पुलिस एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी।
बच्चे के अपहरण के लिए या बच्चे को छीन के ले जाने वाली बात, उसका खुलासा हो गया है। उस महिला को इंटरोगेशन करने के बाद उसकी निशानदेही पर उसका जो एक पति है अलवर का रहने वाला टीटू, उसको हमने कस्टडी पे ले लिया है। बच्ची सकुशल बरामद की गई है। घटनाक्रम ये है कि जो महिला है, इसका अपना जो पति है, जो पहला पति जो उसका सतविंदर सिंह है, उससे उसका कुछ अनबन पारिवारिक महिला यहाँ आ गई हो गया था।
उत्तरकाशी में गिरते तापमान और कड़ाके की ठंड को देखते हुए जिलाधिकारी मयूर दीक्षित ने कड़ाके की ठंड से बचने के लिए सभी नगर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत सार्वजनिक जगह पर अलाव जलाने के निर्देश दिए थे। इस परिप्रेक्ष्य में जिला नगर पालिका और राजस्व विभाग की तरफ से मुख्य चौराहों पर अलाव जलाकर राहगीरों और शेल्टरों में रात गुजारने वाले जरूरतमंदों को ठंड से बचाव की व्यवस्था भी की गई है। तो जरूरतमंदों को ठंड से बचाने के लिए व्यवस्था की गई है। उत्तरकाशी की तस्वीरें देख रहे हैं आप, जहां पर गरीब और निराश्रित लोगों को ठंड से निजात दिलाने के लिए अलाव की जगह जगह पर व्यवस्था की गई है। जिलाधिकारी के द्वारा ठंड से बचाने के लिए निर्देश दिए गए थे कि जगह जगह हर चौक चौराहों पर इस तरह के अलाव जलाए जाएं, जिससे कि गरीब लोग और निराश्रित लोगों को सहायता मिल सके और ठंड से उनको बचाया जा सके। हरिद्वार के रानीपुर कोतवाली क्षेत्र में बुलेट पर स्मैक बेचने निकली युवक युवती की एक जोड़ी को रानीपुर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सुमन नगर चौकी इंचार्ज इंद्र सिंह और उनके सहयोगी पुलिसकर्मी ने गणमीरपुर में गश्त के दौरान राव सड़क गेट के पास खड़े एक संदिग्ध बुलेट सवार युवक युवती से पूछताछ करने के बाद ये कार्रवाई की है। गिरफ्त में आए दोनों स्मैक तस्करों के पास से करीब 12.50 ग्राम स्मैक बरामद हुई है। एनडीपीएस एक्ट की प्रभावी धाराओं में दोनों के खिलाफ रानीपुर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। फिलहाल पुलिस ने दोनों को जेल भेज दिया है। तो पुलिस को बड़ी सफलता हाथ मिली है, जहां पर हरिद्वार में पुलिस ने एक जोड़े को गिरफ्तार किया है। ये युवक युवती बुलेट पर स्मैक बेचने निकले थे, जिसके बाद इनको पुलिस की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। दोनों तस्करों पर एनडीपीएस की धाराओं के साथ अब इनको जेल भेज दिया गया है।
चमोली में देवाल मुंडोली वाण मोटर मार्ग पर लवाणी गांव के पास एक डंपर खराब सड़क के कारण नियंत्रण खोकर सड़क पर ही पलट गया। गनीमत रही कि रेत से भरा डंपर नीचे खाई में पलटने से बाल बाल बच गया। चालक किसी तरह अपनी जान बचाने में कामयाब रहा। बता दें कि इस जगह पर सड़क हमेशा भूधसाओं की जद में रहती है, लेकिन इसका स्थायी ट्रीटमेंट नहीं कर पा रहा है, इसलिए पहले भी इस जगह पर वाहन दुर्घटना हो चुकी है। अभी जेसीबी मशीन सड़क को वैकल्पिक रूप से खोलने का प्रयास करा जा रहा है।
आज जो कि यहाँ पर जो थराली मोटर मार्ग है, वहाँ देवाल लुहाजिंग वाली उसके बीच लुहानी में एक जो सड़क दुर्घटना में एक डंपर जो भी वहाँ पर अपना सामान लेके जा रहा था वो दुर्घटनाग्रस्त हुआ, जिसमें चालक को तो चोट नहीं आई, काफ़ी नुकसान हुआ है। और आए दिन वहाँ पे जो कि पर्यटनों का बहुत बड़ा सैलाब वहाँ पर आता है और काफ़ी इस दुर्घटना के कारण काफ़ी देर तक वहाँ पर आवाजाही बंद हुई थी, जिससे लोगों के पर्यटनों के किसी की फ्लाइट बंद हुई। और जो यह समस्या पुरानी समस्या है कि विगत 2-3 वर्षों से मैं भी विभाग और सरकार को पत्र दिए जा रहा हूं, जिसमें भी अभी तक कोई कार्य नहीं किया गया है।
देवाल मुंदोली मोटर मार्ग पर आज सुबह यहाँ पर ये डंपर जो है रेता लेकर जा रहा था, यहाँ पर पलट गया है। आप देख रहे हैं कि देवाल से वाण के लिए जोड़ने वाली जो हमारी मुख्य सड़क है, यहाँ पर 12 से 15 गांव को जोड़ने वाली सड़क है, पर्यटक स्थलों को जोड़ने वाली सड़क है। इस सड़क की क्या हालत है ये आप देख सकते हैं।
लक्सर में पुलिस विभाग की तरफ से जनसंवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें Uttarakhand पुलिस विभाग के महानिदेशक अशोक कुमार ने प्रतिभाग किया। इस कार्यक्रम में सैकड़ों लोगों ने भाग लिया। छात्राओं ने गुलदस्ते भेंट कर अशोक कुमार का स्वागत किया। कार्यक्रम में पहुंचे लोगों से डीजीपी ने सुझाव मांगे। लोगों ने डीजीपी से नशा ओवरलोड, अवैध खनन पर रोक लगाई जाए, खानपुर थाने में पुलिस की कमी को पूरा किया जाए, जैसे जैसे सुझाव डीजीपी के सामने रखे हैं। तो डीजीपी अशोक कुमार लक्सर पहुंचे थे, जहां छात्राओं ने गुलदस्ता भेंट कर उनका स्वागत किया। साथ ही साथ डीजीपी ने सुझाव भी मांगे। तो जनसंवाद कार्यक्रम की सारी तस्वीरें, जहां पर सुझाव मांगने के बाद लोगों ने कहा कि अवैध खनन पर लगाम लगाए जाने की जरूरत है। इस तरह के सुझाव लोगों के द्वारा डीजीपी को दिए गए।
देखिए, जनसंवाद का पर्पज है लोगों के बीच आकर के लोगों की समस्याओं को सुनना और उनसे सुझाव प्राप्त करना पुलिसिंग के संबंध में। तो हमने ये आदेशित किया है कि हर थाने में कम से कम 3 महीने में जनसंवाद जरूर होना चाहिए, हर थाने में। तो किसी में एसएसपी जाएंगे, किसी में एसपी एडिशनल एसपी जाएंगे, किसी में डीआईजी आईजी जाएंगे। उसी कड़ी में हमारा प्रयास था, ये लक्सर क्षेत्र में आकर के हमने लोगों से जनसंवाद किया है और यहाँ की बहुत सारी समस्याएं भी हमारे संज्ञान में आई हैं। उनमें से कुछ थाना चौकी की इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित है, कुछ गाड़ियों से संबंधित है और कुछ जो है लोगों की समस्याएं जो ड्रग्स और ट्रैफिक आदि को लेकर के थी। तो सब के बारे में हमने गहराई से है और उसमें जो बेस्ट पॉसिबल होगा इसके समाधान निकाले जाएंगे।
Uttarakhand में स्कूलों की तरफ से मनमानी फीस लिए जाने और अभिभावकों के शोषण की शिकायतों के बाद अब सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। राज्य के शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने बताया कि अब स्कूलों में स्कूल फीस के मामले हों या अभिभावकों के शोषण के मामले या फिर स्कूलों में काम करने वाले अध्यापकों के वेतन के मसले हों, इन सभी को देखते हुए सख्त कदम उठाया जाएगा जिससे लोगों को न्याय मिल सके। इसके लिए सरकार ने विद्यालय नियामक प्राधिकरण का गठन भी किया है।
हमेशा अभिभावकों की मांग रही है कि प्राइवेट स्कूल हमारा शोषण करते हैं। मैं सेंट्रल गवर्नमेंट को धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने नई शिक्षा नीति का गठन किया और यह नई शिक्षा नीति इसे देश की सारी व्यवस्था को बदलने वाली नीति है। उसी के तहत विद्यालय नियामक प्राधिकरण की व्यवस्था नई शिक्षा नीति में प्राविधान किया गया। हम उस पार्ट को Uttarakhand में लागू करने जा रहे हैं, जिस प्राधिकरण विद्यालय नियामक प्राधिकरण में चाहे फीस की समस्या हो, चाहे यूनिफॉर्म की हो, चाहे पाठ्यक्रम की हो, पाठ्य पुस्तकों को लेके हो, चाहे अध्यापकों की फीस का हो, उनके वेतन का हो, प्रत्येक चीज़ का उसमें समाधान उसमें किया गया है। और यह हमारे जो डीजी एजुकेशन महानिदेशक उनके अंडर में इसको संचालित किया जाएगा।
पौड़ी गढ़वाल के चौबट्टा खाल विधानसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य को 18,000 करोड़ रुपए की सहायता दी है। सतपुली स्थित कन्या विद्यालय परिसर में आयोजित कोरोना वॉरियर सम्मान समारोह के मौके पर उपस्थित स्थानीय जनता को संबोधित करते हुए प्रदेश के पर्यटन और संस्कृति मंत्री सतपाल महाराज ने अपने संबोधन में कहा कि ऑल वेदर रोड बनकर तैयार हो रही है। 258 करोड़ रुपए का पैकेज टिहरी विस्थापितों को दिया गया है। uttar pradesh से हमें लगभग 400 करोड़ का लाभ मिला है। जो भी परिसंपत्तियां थीं वो हमें प्राप्त हुई है। ये सब डबल इंजन की सरकार के कारण ही संभव हो पाया है।
में महिलाएं और पुरुष मिलकर के माँ के दर्शन के लिए जा रहे हैं। मैं ये चाहता हूँ कि माँ रलस्वान दीवा का स्थान प्रसिद्धि को प्राप्त करे और यहाँ भी और ट्रैकर्स आएँ और यहाँ पर कैंपिंग की फैसिलिटी भी उपलब्ध हो, जिससे कि हमारा जो ये रिमोट एरिया है यहाँ पर भी पर्यटक आएँ और यहाँ की जो आर्थिक जो है उन्नति हो। हमने गांव वालों से भी कहा है कि आप होम स्टे का निर्माण करें।
Uttarakhand में विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर सभी पार्टियों में टिकट आवंटन को लेकर खलबली मची हुई है। इसी कड़ी में बीएसपी पार्टी टिकट आवंटन को लेकर लगातार सुर्खियों में है। आज विधानसभा ज्वालापुर में स्थानीय प्रत्याशी को टिकट न देकर बीएसपी के प्रदेश अध्यक्ष को ही विधानसभा ज्वालापुर का प्रत्याशी मान रहे ज्वालापुर विधानसभा के कार्यकर्ताओं में खासा आक्रोश दिखाई दिया। उन्होंने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष जी विधानसभा के लिए कमजोर प्रत्याशी साबित होंगे।
तो बीएसपी कार्यकर्ताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, साथ ही अपना आक्रोश भी दिखाया। उन्होंने कहा कि जो प्रत्याशी अब चुना गया है वो प्रत्याशी कहीं ना कहीं कमजोर साबित होगा। आपको बता दें कि अब टिकट आवंटन को लेकर खासी खलबली मचती हुई नजर आ रही है। हर पार्टी में अलग अलग टिकट के दावेदार हैं, ऐसे में किसकी टिकट कट रही है और किसको टिकट मिल रही है, इसको लेकर पार्टी के बीच अंतरकलह की खबरें भी निकलकर सामने आती रहती हैं। तो ये हरिद्वार का मामला है, जहां बीएसपी पार्टी टिकट आवंटन को लेकर सुर्खियों में है। विधानसभा ज्वालापुर में स्थानीय प्रत्याशी को टिकट ना देकर बीएसपी के प्रदेश अध्यक्ष को ही विधानसभा ज्वालापुर का प्रत्याशी मान रहे ज्वालापुर विधानसभा के कार्यकर्ताओं में खासा आक्रोश दिखाई दिया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष जी विधानसभा के लिए कमजोर प्रत्याशी साबित होंगे। तो प्रदेश अध्यक्ष को कमजोर प्रत्याशी बताते हुए बीएसपी कार्यकर्ताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और अपनी नाराजगी को सामने रखा है।
दो विधानसभाओं पर जो जिनसे जनता का मनोबल गिर रहा है, क्षेत्रीय नेता मदन लाल जी बहुत मजबूत हैं, पूरे जिले और प्रदेश भर में कार्य कर रहे हैं। अगर उनका शोषण होता है तो ये उन अकेले नेता का शोषण नहीं होगा, ये बूथ बूथ पर काम कर रहे हैं, सेक्टर पर काम कर रहे हैं और जिले पर विधानसभाओं में काम कर रहे हैं, उन तभी मिशनरी कार्यकर्ताओं का शोषण होगा जो बहुजन समाज पार्टी को दिन रात मजबूत करने का काम करते हैं। तो प्रदेश नेतृत्व इस फैसले को जल्दी से जल्दी बदले, ज्वालापुर विधानसभा को लेकर जो लिया है, नहीं तो उन हजारों कार्यकर्ताओं का मनोबल गिर जाएगा और बहुजन समाज को नुकसान 2022 में उठाना पड़ सकता है।
लालकुआं के वरिष्ठ बीजेपी नेता और पूर्व नगर पंचायत अध्यक्ष पवन चौहान वर्तमान में बीजेपी से दावेदारी कर रहे हैं। बता दें कि इस साल 2017 को भी इन्होंने दावेदारी की थी, लेकिन आलाकमान के कहने पर विधानसभा का चुनाव नहीं लड़ा था। वहीं पवन चौहान ने जनसंपर्क किया, जिसमें सैकड़ों की संख्या में लोग जुटे। वहीं पवन चौहान ने जनता को सरकार की उपलब्धियां भी गिनवाई हैं। तो लालकुआं से तस्वीरें हैं जहां पर पवन चौहान ने जनसंपर्क किया और इसके साथ ही साथ सरकार की उपलब्धियों को जनता के बीच पहुंचाने का काम किया है। आज लालकुआं में तहसील परिसर में आयोजित बैठक में पहुंचे क्षेत्र विधायक नवीन दुमका का स्थानीय लोगों ने फूल माला पहनाकर और मिठाई खिलाकर भव्य स्वागत किया। इस दौरान उपजिलाधिकारी की मौजूदगी में क्षेत्रीय विधायक नवीन दुमका ने लालकुआं के 10 लोगों को मालिकाना हक के पट्टे सौंपे और उन्हें बधाई दी है। तो लालकुआं से तस्वीरें हैं जहां पर आज विधायक नवीन दुमका पहुंचे। जब नवीन दुमका पहुंचे तो वहां स्थानीय लोगों ने उनका फूल माला और मिठाई बांटकर भव्य स्वागत किया। इसी के साथ नवीन दुमका ने लालकुआं के 10 लोगों को मालिकाना हक के पट्टे सौंपे और उन्हें बधाइयां दी हैं।
लालकुआं नगर पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत जो लीज निरस्त भूमि पर बसे हुए लोग थे, लीज निरस्त भूमि पर बसे हुए लोग थे, उनके मालिकाना हक का एक प्रयास था। ये मामला थोड़ा उलझा हुआ था और लालकुआं के अलावा Uttarakhand में इस प्रकार की कोई भी अन्य जगह कोई इसका उदाहरण नहीं था। माननीय मुख्यमंत्री जी के बार बार हस्तक्षेप से और तत्कालीन राजस्व सचिव श्रीमान सुशील जी के प्रयास से एक विशेष जियो हुआ। उस जियो के बाद भी इसमें कुछ दिक्कतें थी, बंदोबस्त नहीं हुआ था।
देखिए, सब लाभ क्षेत्रीय जनता के लिए ही काम किए जाते हैं और क्षेत्रीय जनता को लाभ इसलिए मिलेगा कि आज उनको बहुत लंबे समय से उनकी मांग थी और हर सरकार ने प्रयास किए होंगे, लेकिन कोई अपने प्रयासों में सफल नहीं हो पाए। इस सरकार में हमारे विधायक जी, हमारे मुख्यमंत्री के द्वारा लालकुआं के निवासियों को मालिकाना हक दिया है, इससे बड़ी उपलब्धि हो नहीं सकती। ये बहुत सुंदर काम किया है, बहुत ऐतिहासिक काम किया। सरकार का धन्यवाद करते हैं और लोगों को बधाई देते हैं।
लालकुआं विधानसभा के कई ग्रामीण इलाकों में युवा नेता दीपेंद्र कोश्यारी ने जनसंपर्क अभियान चलाया और ग्रामीणों को केंद्र और राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी। इस दौरान उन्होंने बीजेपी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता के साथ बैठक कर कार्यकर्ताओं को केंद्र सरकार और राज्य सरकार की तरफ से चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी जन जन तक पहुंचाने और ग्रास रूट लेवल तक इसका लाभ पहुंचाने की बात कही है। तो बीजेपी के युवा नेता दीपेंद्र कोश्यारी ने आज जनसंपर्क कर लोगों को जन कल्याणी योजनाओं की जानकारी दी है। इसके साथ ही बीजेपी पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ उन्होंने बैठक की और कहा कि बीजेपी की जन कल्याणकारी योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने का काम किया जाना चाहिए।
देखिए, मेरा आज सुबह से लगातार बिंदुखत्ता के कई इलाकों में दौरा हो रहा है, कई लोगों से मिलना जुलना हो रहा है, छोटी छोटी हम नुक्कड़ सभाएं भी कर रहे हैं, लोगों की समस्याएं भी सुन रहे हैं, अपने द्वारा सरकार की योजनाएं जो है उनके सामने भी रख रहे हैं। तो जनता के द्वारा हमें भरपूर प्रेम भी मिल रहा है, उनका एक जो उत्साह देखने को मिल रहा है वो आने वाले समय में निश्चित रूप में भारतीय जनता पार्टी की एक विशाल विजय की ओर ये संकेत दे रहा है कि किस तरीके से 2022 में भारतीय जनता पार्टी को चुनाव में एक और बहुमत के साथ एक जीत प्राप्त होगी।
वहीं दिनेशपुर में Uttarakhand कबड्डी एसोसिएशन की ओर से एक कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें Uttarakhand राज्य की टीम का चयन किया गया। चयनित टीम 15 जनवरी से महाराष्ट्र में होने वाली राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में भाग लेंगे। दिनेशपुर के खुदीराम बोस स्टेडियम में Uttarakhand के 11 जिले की चयनित खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया और चयनकर्ता टीम ने 20-20 खिलाड़ी का चयन Uttarakhand टीम के लिए किया है और ये खिलाड़ी प्रशिक्षण कैंप में भाग लेंगे, जहां से मुख्य टीम का चयन राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता के लिए किया जाएगा। तो 11 जिले की खिलाड़ियों का चयन किया गया है और जो कि महाराष्ट्र में होने वाली राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में प्रतिभाग करेंगे। तो Uttarakhand की कबड्डी टीम का चयन हुआ है। दिनेशपुर से तस्वीरें हैं जहां पर आपको बता दें कि एक टीम का चयन किया गया है। 11 जिले के खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया। ये सभी लोग महाराष्ट्र में होने वाली राष्ट्रीय स्तर की कबड्डी प्रतियोगिता में भाग लेंगे।
ये हमारा सीनियर नेशनल के लिए चयन किया गया है हमें आज, और ये नेशनल में हम अपने Uttarakhand को रिप्रेजेंट करेंगे। हाँ, मैंने 4 सीनियर नेशनल खेले हैं कबड्डी से ही।
की हूँ, मतलब ट्रायल दी हूँ अपना सीनियर नेशनल के लिए। और हमें अच्छा लगेगा कि हम अपने Uttarakhand को दुनिया में दिखाएं कि Uttarakhand भी किसी से कम नहीं है।
तो बहुत ही अच्छा लग रहा है।
जैसे लोग हम चाहते हैं हमारे Uttarakhand का भी नाम हो।
पौड़ी में कई विभागों में अनुसूचित जाति के लंबित प्रकरणों के संबंध में Uttarakhand अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष मुकेश कुमार की अध्यक्षता में विकास भवन सभागार में एक बैठक आयोजित की गई। बैठक में अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष मुकेश कुमार की तरफ से सभी विभागों में अनुसूचित जाति के लंबित प्रकरणों के संबंध में मौजूद अधिकारियों से सूचना ली गई। वहीं इस दौरान उनकी तरफ से सभी विभागों के लंबित प्रकरणों का निदान करते हुए अनुसूचित जाति के आखिरी व्यक्ति तक योजनाओं का लाभ पहुंचाने के निर्देश दिए गए हैं।
ये हम समीक्षा बैठक प्रत्येक जिले वाइज कर रहे हैं और जो अनुसूचित जाति के लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए योजनाएं चलाई जा रही हैं, उनका सही से अनुपालन करना और जहाँ भी धरातल पर गरीब आदमी तक उस योजना को लाभ पहुँचे, उसके लिए बैठक की गई थी। और जहाँ पर हमें कमियाँ लगी हैं, जो जो कमियाँ लगी हैं, क्योंकि सरकार बहुत सारी योजनाएं अनुसूचित जाति के लिए चला रही है।
उत्तरकाशी में गंगोत्री नेशनल हाईवे से लगे रतूड़ी सेरा गांव में ऑल वेदर रोड की कार्यदायी संस्था की तरफ से किए गए खराब काम से ग्रामीण खासा परेशान हैं। ग्रामीणों ने शासन प्रशासन पर गांव की अनदेखी का आरोप लगाया है। ऑल वेदर रोड कटिंग की वजह से जहां गांव को जाने वाला एकमात्र रास्ता टूट चुका है, वहीं एक मकान को भी खासा नुकसान पहुंचा है, लेकिन अभी तक प्रशासन की तरफ से कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई है।
जानकारी ये है, प्रत्यक्षम के परिमाणम, इसका परिमाण मैं क्या दे सकता हूँ, ये आपको दिखाई दे रहा है रास्ते की ये हालत है। यहाँ से मकान टूट गया है, नीचे से यहाँ से आदमी नीचे गिरेगा सीधे खत्म हो जाएगा, वो बचने का उसमें कोई मतलब ही नहीं है। सारा रास्ता तोड़ दिया, सारा जो है सड़क तोड़ दी, सारा जो यहाँ का हमारा रुकाव था वो सब निकाल दिया। अब नीचे से खोखला हो गया, ऊपर से जो है दरारें पड़ रही है, सारा फट गया, देख लो सारी दीवार टूट गई, सारा दीवार मकान निकल खिसक रहा है नीचे, रास्ता खत्म हो गया।
देखिए आप, पूरी दरार पड़ी हुई है, कभी वहाँ पर कोई दुर्घटना हो सकती है। ये मकान यहाँ पर बोगने जी का है, ये इसको कभी खतरा हो सकता है, इनके नादान बच्चे हैं और इवन गांव खच्चर घोड़े जा रहे हैं, सबको खतरा है। मैं निवेदन करूंगा शासन प्रशासन से कि कान खोल के सुन ले और जल्दी से जल्दी इस रास्ते का निर्माण करा जाए, क्योंकि ऑल वेदर रोड के नियम भी है जहाँ आप तोड़ रहे हैं वहाँ आप जो है शीघ्र शीघ्र से पूरा करें। दूसरी बात, यहाँ पर ऊपर एक गोल थी हमारी जो सिंचाई विभाग से थी, यहीं पर एक मकान है रोड के पास, 35 लाख रुपए पटवारी ने कानून ने मिलकर के खा लिए।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।